Hello दोस्तों मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों के मेसेज़ेस आ रहे हैं कि सरे एक नोडिफिकेशन आया इंस्टूड्यूट का कि एक्जाम पोस्पॉन हो गई है क्या सच में एक्जाम पोस्पॉन हो गई है तो मैं इन्स्टूड्यूट के वेबसाइट पर गया और यह रहा वो notification मैंने वो click किया और देख लेने notification में क्या लिखा हुआ है so that कोई doubt नहीं रहना चाहिए कि exam postpone हुआ या नहीं हुआ यह रहा notification जिसमें जिसमें अगर आप notice करोगे ठीक से तो जो exam 11-18 June को होने वाली थी उसको क्या कर दिया गया है पोस्पॉन कर दिया गया है it will happen from 20th July 2020 तो यह बात सच है कि exam postpone हो चुका है और revise schedule जो भी है नया timetable जो होगा वो जल्दी से announce किया जाएगा तो अब आपके exam postpone हो चुकि है 20th July onward होगी मैं जानता हूं कि बहुत सारे बच्चों लोगों के लिए यह good news है कि चलो भाई exam और एक मैने के लिए पोस्पॉन होगी और कुछ बच्चों के लिए यह mental harassment है because exam का postpone होना कहीं न कहीं तो थोड़ा सा stress दे देता है कि अरे यार फिर सा exam आगे चली गई तो मैं यह understand करता हूं एक चीज़ आप समझ के लिए लिए कि economy में already unpredictable environment चल रहा है कोई नहीं जानता है कि अकल जाके क्या होने वाला है तो ऐसे unpredictable environment में यह सब चीज़े होना बहुत जरूरी नॉर्मल है तो आपको stressful होने की जरूरत नहीं आप अपनी पढ़ाई को और अच्छे से करिए म तो आपके पास मौका मिल गया है चीज़ों को रिवाइस करने का अगर आपने किसी चीज़ को दो बार रिवाइस किया तो तीन बार रिवाइस करने में कोई side effect नहीं है तो आप उसको as many times as you can revise it and demand में यह रख लीजिए कि don't expect कि 20th July को भी exam हो जाए because as of now nobody knows what is gonna happen we are expecting कि 20th July तक matters सारे normal हो जाएंगे तो शायद exam conduct कर लिया जाएगा तो exam में ऐसे कोई expectation ही मत रखिये read without expectation study without expectation this should be your agenda और exam postpon हो गई है आराम से relax होके पढ़िये और घाई मत करिये चीजों को अच्छे से पढ़िये अभी आपके पास नहीं नहीं बोलके तो it is a month of April तो खतम होने आया May and June you have exactly two months again अच्छे से पढ़िये और कुछ लोगों ने जिन्नों ने एक ग्रूप दिया के planning करिये तो आप अच्छा खासा टाइम आ गया है बट आप अच्छे से पढ़िये and ensure exam जबी भी होती है आप उसको 100% पास करते हैं और याद रखना सभी लोगों को उतना टाइम मिला है तो everyone will be preparing to the best possible level तो आपको exam को और अच्छे से लिखना है you can't take it very lightly casually आपको अच्छा ही preparation करना है तो अच्छे से prepare करिए कुछ और चाहिए होगा तो आप comment box में लिख दिजिए we will try to help you, bye bye